ITBP ने अनाउंस कर दिया अपना OFFICIAL NOTIFICATION Constable, Head Constable और Sub Inspector की पोस्ट के लिए कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं, क्या क्वालिफिकेशन है, क्या एज लिमिट है, क्या सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है, सब बात करेंगे आज के इस वीडियो में, इसलिए इस वीडियो में बने रहिएगा। Hello students, my name is Azhar Khan and welcome to my YouTube channel Khantrickster. ITBP ने अनाउंस कर दिए हैं 526 नंबर ऑफ वैकेंसीज दोस्तों, कांस्टेबल, हेड कांस्टेबल और एसआई की पोस्ट के लिए, यानी कि Sub Inspector की पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसीज किसको दी गई है, सारी बात करेंगे आज की इस वीडियो में। क्या सैलरी है, क्या सिलेक्शन प्रोसेस है, इसलिए इस वीडियो का एंड तक जरूर देखिएगा दोस्तों। शुरुआत करते हैं, सबसे पहले जान लेते हैं पोस्ट डिटेल्स। सबसे पहले जानते हैं दोस्तों नेम ऑफ द पोस्ट। देखिए जैसे कि मैंने कहा कांस्टेबल के लिए, कांस्टेबल की पोस्ट के लिए दोस्तों 526 में से जो नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं वो हैं 51। कांस्टेबल के लिए, हेड कांस्टेबल के लिए सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं 383 और Sub Inspector की पोस्ट के लिए 92 नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं, 526 टोटल इन तीनों पोस्ट को मिलाकर आपकी बन जाती है। INDO-TIBETAN BORDER POLICE FORCE जो है दोस्तों किस कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आती है, Ministry of Home Affairs के अंडर आती है, अगर आपको ना पता हो तो। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट फॉर्म की फीस जो रहने वाली है दोस्तों अनरिजर्व्ड के लिए टू हंड्रेड रुपीज है Sub Inspector की पोस्ट के लिए अगर अप्लाई कर रहे हो, और अगर उन दोनों बाकी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो तो ये दोनों यानी कांस्टेबल और हेड कांस्टेबल के लिए अप्लाई कर रहे हो, हेड कांस्टेबल के लिए अप्लाई कर रहे हो तो फीस लगेगी सौ रुपये, और रिजर्व कैटेगरी के लिए एस सी एस टी कैटेगरी के लिए ये फॉर्म फ्री रहेगा, ठीक है, एक रुपया भी पे नहीं करना आपको। आगे देखिए यहाँ पर एज लिमिट और क्वालिफिकेशन के बारे में जान लीजिए, ये ज़रूरी है क्योंकि आ, सिंपल ग्रेजुएशन नहीं इसमें मांगा गया दोस्तों, यहाँ पर कुछ यूनिकनेस है। यहाँ पर देखिए Sub Inspector के लिए अगर आप अप्लाई करोगे तो आपके पास या तो बीएससी या फिर बीटेक या फिर बीसीए होना चाहिए, ठीक है। हेड कांस्टेबल के लिए अगर आप अप्लाई करोगे तो ट्वेल्थ पास के साथ twelfth pass with PCM, physics, chemistry, maths या फिर आईटीआई या फिर डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग आपका होना चाहिए, तभी आप हेड कांस्टेबल के लिए अप्लाई कर सकते हो। कांस्टेबल के लिए ज़्यादा कुछ नहीं है, केवल दसवीं पास आपसे मांगा गया है और अदर सर्टिफिकेट की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। तो कांस्टेबल के लिए तो आप अप्लाई कर ही दो क्योंकि टेंथ पास केवल मांगा गया दोस्तों, राइट। अब यहां पर देखिए एज लिमिट Sub Inspector के लिए 20 से 25 साल होनी चाहिए, हेड कांस्टेबल के लिए 18 से 25 साल होनी चाहिए और कांस्टेबल के लिए 18 से 23 साल के बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, राइट। आगे देखते हैं, चलिए नेक्स्ट है आपका सिलेक्शन प्रोसेस में देखिए फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट है, देन आपका रिटन एग्जामिनेशन, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और देन मेडिकल एग्जामिनेशन, ये स्टेप्स आपको पूरे करने हैं इसमें सिलेक्शन पाने के लिए, राइट।
नेक्स्ट देखिए सैलरी डिटेल्स के बारे में जान लीजिए। Sub Inspector की जो सैलरी की शुरुआत ही हो जाती है दोस्तों 35,400 से हो जाती है और बढ़ते बढ़ते सैलरी लाखों में चली जाती है। और दूसरी अगर मैं बात करूं हेड कांस्टेबल के लिए तो 25,500 से शुरुआत और 81,000 तक इसकी सैलरी चली जाती है। और कांस्टेबल के लिए जिसके लिए केवल 10वीं पास मांगा गया है, 21,700 से शुरू होकर 69,100 तक इसकी सैलरी चली जाती है पर मंथ की दोस्तों। तो सैलरी भी बहुत अच्छी है और पोस्ट भी बहुत शानदार है। ऑफिशियल डेट्स जहां पर जान लीजिए, ऑफिशियल डेट्स हैं दोस्तों, ये मैं अपनी तरफ से कोई बना के नहीं बता रहा हूं या फिर कहीं और फेक नोटिफिकेशन देखकर नहीं बता रहा हूं, ये OFFICIAL NOTIFICATION है, स्क्रीन पर भी आप देख सकते हैं। यहां पर देखिए स्टार्टिंग फ्रॉम 15 नवंबर से इसके रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएंगे दोस्तों। लास्ट डेट रहेगी 14 दिसंबर इसमें अप्लाई करने की। तो शुरुआत अभी से कर दो तैयारी की, क्योंकि अब ऑफिशियल डेट्स आ गए, इसके बाद कोई इंतजार नहीं होता, क्योंकि आपको पता है अब पेपर होना ही है, तो तैयारी में आज से लग जाओ इसके, ठीक है। यहाँ पर देखिए अगर आपका इसका OFFICIAL NOTICE पढ़ना है, जिसको देखकर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, वो उसका लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है भाई। ये थी सारी जानकारी आज की इस वैकेंसी के बारे में। ऐसी और अमेजिंग इन्फॉर्मेशन के लिए मैथ्स और रीजनिंग को आसान तरीके से पढ़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि वीडियो डलते ही तुरंत नोटिफिकेशन आपके फोन में आ जाए। सो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक मौज लो, रोज लो और ना मिले तो खोज लो। Have a nice day.